वेलकम इस्ट्रेंट अब हम देखेंगे फो इस्टू वन मल्टिप्लेक्स है ठीक है तो जैसे मैंने आपको पताया था देखते हैं कैसे वॉक करेंगा क्या ब्लॉक डाइग्राम होगा इसका तो एंड की वैल्यू क्या है इसकी फोर ठीक है तो फोर इंपूट्स हो गए है कि सिंगल आउट्पुट होगा वाई है वाई है वाई है है ठीक है तो इंपूट आई 0, आई 1, आई 2, आई 3 ठीक है तो एंड को फोर हो गया मैंने आपको पहले बताया था सेलेक्शन लाइन निकालेंगे तो क्या फॉर्मुला होता है तो क्या है फॉर्मला होता है समझ में आगे आपको दूबारा देखेंगे तर्स्ट्रामुला होता है तो कि वेल्यू है तो क्या हो था तो सेलेक्शन लाइन होगी दो नमबर ओफ सेलेक्शन लाइन होगी सिंगल आउटपूट आपको ठीक है यह हो गया बलॉक डालीग्राम ओफ 4 is to 1 multiplexer अब यह selection line decide करेंगी कौन सी input में कौन सा output में लेगा ठीक है अब इसकी truth table इसको में truth table नहीं बोलती function table बोलती है how is it it is work ठीक है तो s1 हो गया s0 हो गया और y तो 4 है two inputs है या तो 00,01 10,11 ठीक है तो 00 होगा i0 मिलेगा i1 मिलेगा 10 होगा i2 मिलेगा 11 होगा i3 अब इसे दिखेंगे SOP form में ठीक है 0 होगा तो compliment ठीक है बन होगा तो as it is ठीक है यहां देखते है function s1 0 है s0 0 है इसमें हमें मिल रहा है i0 यानि कि 0 है तो compliment होगा s1 compliment s0 compliment i0 ठीक है प्लस जब s1 s value की value 0 1 होगी तो s1 में compliment s0 ठीक है तो i1 मिलेगा प्लस s1 की 1 होगी और s0 की 0 होगी ठीक है तो s1 s0 का compliment i2 दोनों की value 1 होगी तो क्या मिलेगा हमें as it is लिखेंगे i3 मिलेगा ठीक है यह logic expression आ गई 4 is to 1 multiplexer की ठीक है अब देखते हैं इसका logic circuit यह expression मिली हमें ठीक है अब logic circuit देखते हैं ठीक है 4 end gates में बनेंगे ठीक है क्योंकि 4 terms है ठीक तो 4 end gate बना लीजे 3 input end gates होगे आपके यह लाइन में एंगे यह लाइन मेंगे की लाइन ठीक है और S0 का inverted form ठीक है यहाँ S1 की लाइन ले लेते हैं ठीक है अब S1 का inverted ले लेंगे अब फंक्शन में देखते जाएंगे S1 बार है आपका ठीक है तो S1 बार की लाइन जो आ रही है उससे कनेक करेंगे इसे ठीक है और S0 यानि कि यह बारे लाइन ठीक है यह आपका I0 एसी S1 बार है आपका तो S1 बार यहां से ठीक S0 अल्ली S0 है तो S0 की लाइन यहां से जाएगी और यह I1 ऐसे हम देखेंगे थर्ड है S1 और S0 बार तो S1 की लाइन यह है आपकी S0 बार यह है I2 एसी S1 और S0 तो S1 और S0 सिम्पल है आपके S1 यहां से जाएगा S0 यहां से जाएगा I3 यह वह I3 की लाइन ठीक है तो यह आउटपूट्स लिखेंगे चारों में से ठीक है ठीक है यहापस मैं एड हो रखें तो हम इसके लिए कौन सा गेट यूज करेंगे और गेट यूज करेंगे तो इससे हमारा क्या मिल जाएगा आउटपूट आउटपूट मिल जाएगा हमारा वाई ठीक है यह हो गया इसका लॉजिक सर्केट लॉजिक सर्केट ओफ फोर इस्टू वन मल्डिप्लेक्सर थेंक्यू क्लास यह हो जाएगा